Hello guys, this is Ritu and welcome to teaching and learning. So guys, आज की वीडियो हमारी question आंसर से रिलेटेड है। आज की वीडियो में मैं आप लोगों के जितने भी Question है एग्जाम से रिलेटेड उन सभी के आंसर करने की कोशिश करूंगी और होप आप लोग मेरे आंसर से सेटिस्फाई होंगे। गाइस, अभी आप लोग बहुत ज़्यादा पैनिक सिचुएशन में हैं क्योंकि आप लोगों के एग्जाम से रिलेटेड कोई भी नई अपडेट नहीं आ रही है और कुछ दिनों से यूनिवर्सिटी की तरफ से भी कोई भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आ रहा है, ना ही कोई भी अपडेट आ रही है। तो ऐसे में पैनिक होना तो नॉर्मल सी बात है। तो गाइज, इस वीडियो में मैं आप लोगों को ये बताऊंगी कि यूनिवर्सिटी की तरफ से कुछ दिनों से कोई अपडेट क्यों नहीं आ रही है, तो इससे आप लोगों को थोड़ा सा रिलैक्स फील होगा। गाइज, आप लोग जिस सिचुएशन में, इस सिचुएशन के मैं बहुत अच्छे से महसूस कर सकती हूँ, फील कर सकती हूँ, क्योंकि लास्ट ईयर सेम सिचुएशन में, सेम कंडीशन में मैं भी थी, तो मुझे पता है कि इस टाइम आप लोग कैसा फील कर रहे होंगे। तो आप इस टाइम जिस भी तरीके का फील कर रहे हैं, जो भी आपके माइंड में Question उठ रहे हैं, इस वीडियो के थ्रू मैं उन सारे Question का आंसर करने की कोशिश करूंगी और आपके स्ट्रेस लेवल को थोड़ा सा कम करने की कोशिश करूंगी। तो गाइस, वीडियो को लास्ट तक और फुल जरूर देखिएगा, आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और जो भी चैनल पर नए हैं, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वो चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले। साथ ही गाइस, इस वीडियो को बहुत ज़्यादा शेयर करें जिससे कि जो बच्चे इन सारी सिचुएशन में अपने आप को फंसा हुआ फील कर रहे हैं उनको थोड़ा सा रिलैक्स मिले। तो चले गाइस, फिर आज की वीडियो हम स्टार्ट कर लेते हैं। गाइस, पहला Question उन बच्चों से रिलेटेड है जो कि तीन ईयर वाले कोर्स में एनरोल है, लाइक बीए, बीएससी, बीकॉम। तो यहाँ पर सेकंड ईयर के बच्चे Question करते हैं कि उनके एग्जाम होंगे या नहीं होंगे, क्योंकि फर्स्ट ईयर वाले जो बच्चे हैं वो तो डायरेक्ट पता चल ही रहा है कि वो, अ, प्रमोट हो जाएंगे, और थर्ड ईयर वाले बच्चों का भी डायरेक्ट डायरेक्ट पता चल रहा है कि उनके एग्जाम होंगे। लेकिन सेकेंड ईयर वाले बच्चों का ये सवाल है कि उनको promotion मिलेगा या उनके एग्जाम होंगे। इस चीज़ से रिलेटेड कोई भी अभी तक नोटिफिकेशन अपडेट नहीं आ रही है। तो गाइस, मैं आपको बता दूं कि 99% चांस आपके यही है कि आप लोगों को प्रमोट किया जाएगा। 1% का डाउट है और वो डाउट भी जो है 15 से 20 तारीख को जब यूनिवर्सिटी में बैठक होगी तो पता चल जाएगा और ये जो डाउट है उस दिन क्लियर हो जाएगा। लेकिन 99% यही है कि आप लोगों को भी promotion मिलेगा। लेकिन यहाँ पर अब एक नया Question और बन जाता है कि आप लोगों को promotion कैसे मिलेगा। क्या इस साल भी आप लोगों की मार्कशीट जो है वो खाली होगी या फिर आप लोगों को नंबर दिए जाएंगे, और नंबर दिए जाएंगे तो कैसे दिए जाएंगे? क्योंकि पिछली बार आप लोग फर्स्ट ईयर में थे और फर्स्ट ईयर के बच्चों को पिछले साल ऐसे ही प्रमोट किया गया था। और क्या नंबर आप लोगों को इस साल इंटरनल मार्क्स के बेसिस पर मिलेंगे? तो गाइज, आपको नंबर कैसे मिलेंगे, मार्कशीट आपकी खाली होगी या नंबर के साथ होगी, इस चीज़ पर भी कोई भी अभी तक ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं है।
15 या 20 तारीख के बाद जब भी बैठक होगी तब इस चीज़ से रिलेटेड भी आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो जब इस चीज़ से रिलेटेड अपडेट कोई भी आएगा तो हम आप तक पहुंचा देंगे। लेकिन गाइज न्यूज़ यही है कि आप लोगों को 99% चांस यही है कि promotion मिलेगा। सेकेंड ईयर के उन बच्चों को promotion मिलेगा गाइज जो कि 3 ईयर कोर्सेज में एनरोल हैं। अब गाइस फर्स्ट ईयर से रिलेटेड स्टूडेंट के बारे में बात कर लेते हैं। तो गाइस जितने भी स्टूडेंट फर्स्ट ईयर में उन सभी को promotion मिलेगा। अब चाहे आप किसी भी कोर्स के हो, बीए, बीएससी, बीकॉम या b.Ed। इसी के साथ साथ गाइस चाहे आप रेगुलर कोर्सेज में एनरोल हैं या प्राइवेट कोर्सेज में एनरोल हैं, सभी के फर्स्ट ईयर वाले स्टूडेंट को प्रमोट जो है वो किया जाएगा। लेकिन गाइस थर्ड ईयर वाले बच्चों को प्रमोट नहीं किया जाएगा और साथ साथ जो b.ed 2nd year में है उनको भी प्रमोट नहीं किया जाएगा। कुल मिला के बात यह है कि जो फाइनल ईयर के बच्चे हैं उनको प्रमोट नहीं किया जाएगा, उनके तो एग्जाम होंगे ही होंगे। मतलब कि जो 3 साल वाले कोर्स में एनरोल बच्चे हैं उनके थर्ड ईयर वाले स्टूडेंट के एग्जाम होंगे और जो 2 ईयर वाले कोर्स में एनरोल बच्चे हैं उनके सेकेंड ईयर के एग्जाम होंगे ही होंगे। तो आप लोग अपनी पढ़ाई जारी रखिए, आप लोगों को पढ़ते रहना है, चाहे कोई कितना भी कहे कि आप लोगों को प्रमोट किया जाएगा तो वो गलत न्यूज़ है, आप लोगों को प्रमोट नहीं किया जाएगा, क्योंकि गाइज यूनिवर्सिटी डिग्री जो है वो आपको ऐसे ही प्रमोट कर कर नहीं देगी, उसके लिए आप लोगों को एग्जाम देना ही पड़ेगा, मेहनत करनी ही पड़ेगी। गाइस जब मैं b.Ed फाइनल ईयर में थी लास्ट टाइम, तो हमें भी आज न्यूज़ मिलती थी कि हमें promotion मिलेगा, फिर कल न्यूज़ मिलती थी कि हमारे एग्जाम होंगे, फिर परसों न्यूज़ मिलती थी कि हमारा promotion होगा। फाइनली गाइस फिर धीरे धीरे जाकर ये क्लियर हो ही गया था कि हमारे जो है एग्जाम होंगे ही होंगे और डिग्री हम बच्चों को ऐसे ही नहीं मिलेगी, उसके लिए हमें मेहनत करनी पड़ेगी। तो इसीलिए मैं बोल रही हूँ कि आप लोगों के भी जो एग्जाम है वो होंगे ही होंगे। गाइज आप लोगों के एग्जाम भले ही थोड़े सा डिले हो लेकिन एग्जाम जरूर होंगे। अभी न्यूज़ आ रही थी कि जून के बाद कभी भी हो सकते हैं, लेकिन जैसे सिचुएशन चल रही है उसके अकॉर्डिंग शायद आपके एग्जाम अगस्त सितंबर तक पहुंच जाए। हमारे साथ भी लास्ट टाइम ऐसा ही हुआ था, पहले बोला गया जून में होंगे, फिर बोला जुलाई में होंगे, फिर बोला अगस्त में होंगे और फिर वो धीरे धीरे सितंबर तक चले गए थे। तो आप लोगों के पास बहुत टाइम है, आराम से पढ़ते रहिए। आप लोगों का पढ़ना ज़रूरी है क्योंकि आप लोगों को ऐसे ही प्रमोट नहीं किया जाएगा। चाहे कोई कितना भी बोल ले कि आप लोगों को प्रमोट किया जाएगा, आप बिल्कुल भी उस न्यूज़ पर ट्रस्ट मत कीजिएगा, आप लोगों को बिल्कुल promotion नहीं मिलेगा, आप लोगों को एग्जाम देना ही देना पड़ेगा। अब यहाँ पर गाइज मैं आप लोगों को ये बता देती हूँ कि कुछ दिनों से यूनिवर्सिटी से के साइड से कोई भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन या अपडेट क्यों नहीं आ रहा है। तो गाइज अभी क्या हो रहा है कि यूनिवर्सिटी पूरी तरीके से खाली है, वहां पर कोई टीचर नहीं आ रहे हैं। 15 तारीख तक सभी के लिए यूनिवर्सिटी बंद है, टीचर्स के लिए भी बंद है, बच्चों के लिए 30 तारीख तक बंद है, लेकिन टीचर के लिए 15 तारीख तक बंद है। और 15 तारीख के बाद जो यूनिवर्सिटी है वो टीचर्स के लिए खुलेगी और एक बैठक होगी।
आप सारे बच्चों के जो भी प्रॉब्लम्स हैं उनसे रिलेटेड, और वहाँ पर सारी चीज़ों पर भी डिस्कशन किया जाएगा और निर्णय लिया जाएगा। उसके बाद हर चीज़ से रिलेटेड ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो है वो रिलीज़ किया जाएगा, अपडेट्स जो है वो रिलीज़ की जाएंगी और जैसे ही वहाँ से कोई भी अपडेट और ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगा किसी भी चीज़ पर, हम आपको इस चैनल पर ज़रूर बताएंगे। तो गाइज नई अपडेट पाने के लिए आप लोगों को चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा, साथ ही बेल आइकन को भी हिट करना पड़ेगा, जिससे कि यूनिवर्सिटीज़ की साइड से जो भी नई अपडेट आए वो आप तक पहुंच जाए। तो I hope guys आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी और आप लोगों के जितने भी अपने क्वेश्चन थे उनसे रिलेटेड आप लोगों को आंसर्स मिल गए होंगे और आप लोगों का थोड़ा सा स्ट्रेस लेवल जो है वो कम हुआ होगा और आप लोग थोड़े से रिलैक्स हुए होंगे। तो गाइज चैनल के साथ बने रहिए, जुड़े रहिए कोई भी नई अपडेट पाने के लिए। और आज की वीडियो अब हम यहीं एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सो तब तक के लिए bye and thank you for the watching this video.